हेलो, नमस्कार स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? और उम्मीद करती हूँ दिन अच्छा बीत रहा है आपका, क्योंकि मौसम बहुत अच्छा हो चुका है, अब पढ़ने का समय भी बहुत आ, सही है, क्योंकि कुछ मेरे भी स्टूडेंट्स कहते हैं कि ठंड का मौसम है, नहीं पढ़ाई हो पाती है ज़्यादा, तो बहुत अच्छा मौसम चल रहा है। दूसरी चीज़, जैसे कि आप टेट का भी सुन रहे हैं तो हो सकता है प्राविधिक वालों का यही वाला ईयर रहे, तो बिल्कुल मत चूकिएगा। इस साल अपना जो सिलेक्शन लेने में अपनी एक सीट निर्धारित कर लीजिएगा कि हमें एक सीट लेकर चलना ही चलना है, ठीक है। अब देखिएगा, मैं आपको जो समझाने वाली हूँ, क्योंकि मैंने आप लोगों के कमेंट्स पढ़े, जब मैंने artist का आपको लोगों को पढ़ाया था कि कौन-कौन से artist आप लोगों को पढ़ने हैं, तो उसमें आ, मैंने एक चीज़ देखी, आप लोग जानना चाहते हैं कि हमें artist कौन से लेंथी पढ़ने हैं, सब कुछ पढ़ना है, कौन से शॉर्ट तरीके से पढ़ने हैं। चलिए सबसे पहले हम यही चीज़ देख लेते हैं। देखिए artist क्योंकि बहुत सारे हैं आप लोगों को, और आपने देखा भी होगा जितने भी प्रीवियस एग्जाम की स्टडी आप करते आ रहे हैं, पेपर्स की स्टडी करते आ रहे हैं, तो उसमें एक चीज़ आपने नोटिस की होगी कि सारे ही artist को डीप नहीं पूछा गया है, कुछ ही artist को पूछा जाता है, सारे artist को डीप नहीं पूछा जाता है। तो ये जो फैक्ट है ये सत्य है, क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा समझा देती हूँ बोर्ड पे बता के। देखिएगा, जैसे आप बंगाल शैली को पढ़ते हैं तो बंगाल शैली चाहे आपका डीएसएसबी का एग्जाम है, उत्तराखंड का एलटी एग्जाम है, आपकी यूपी का एलटी एग्जाम है, या फिर टीजीटी का है, या फिर कोई भी किसी भी स्टेट का एग्जाम है, एक बंगाल शैली पूरी ऐसी आपकी है कि जिसमें से सारे artist इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अगर मैं बात करूं बंगाल शैली में, फर्स्ट artist अवनींद्रनाथ, आपको ये पता है कि ये जन्मदाता है, पितामह है, ठीक, तो इनसे आपको कहीं से भी कुछ भी पूछ लिया जा सकता है, इसलिए आप इन्हें नहीं छोड़ सकते, तो इनको आपको पूरा पढ़ना पड़ेगा, ठीक। अब बात आती है इनके साथ साथ नंदलाल बोस की, क्योंकि नंदलाल बोस भी कम नहीं थे बंगाल शैली में, इन्होंने भी एक से एक बड़े बड़े चित्र बनाए हैं, एक से एक प्रसिद्ध चित्र भारत को दिए हैं, बंगाल शैली में इनका अपना एक अलग स्थान है, तो इनसे भी कहीं से भी कुछ भी पूछ लेता है। आप देखते हैं हर साल ही आता है इन दोनों artist से, हम इन्हें छोड़ नहीं सकते। हम क्या, मैं मानती हूँ कि अगर एग्जामिनर कोई क्वेश्चन पेपर जब बनाता है art के लिए तो किसी भी एग्जाम में इनको नहीं छोड़ सकता है, इन दोनों की प्रसिद्धि ही ऐसी है। तो कुछ artist हैं जिनको हम कभी भी नहीं छोड़ सकते, हालांकि कुछ artist अब छोड़े जा रहे हैं जो ज्यादा पुराने हो चुके हैं, लेकिन ये बंगाल शैली है, ये शैली है हमारी भारतीय शैली, तो हम अपनी भारतीय शैलियों में से जो artist हैं उनको नहीं छोड़ सकते। आधुनिक चित्रकला में से और समकालीन चित्रकला में से एक बार मैं ये बोल सकती हूँ कि आप इसमें से बहुत ज्यादा जो प्राचीन artist है उनको छोड़ दीजिएगा, लेकिन अगर मैं बंगाल शैली की बात करूं तो बंगाल शैली में से हम नहीं छोड़ सकते हैं।
क्योंकि इनकी प्रसिद्धि से ये जन्मदाता है और इनकी प्रसिद्धि ऐसी है जिससे हम बंगाल शैली को जानते हैं, जिससे बंगाल शैली का नाम है। तो चलिए देखते हैं आप बंगाल शैली में अवनींद्रनाथ, नंदलाल बोस और संत चित्रकार कौन है? क्षितेंद्रनाथ मजूमदार। ठीक, शैलेंद्रनाथ डे, शैलेंद्रनाथ डे, मुकुल चंद्र डे। एक यहां पर मैं लिख रही हूं, चलिए इसको लगाने की जरूरत नहीं, मैं समझाई देती हूं। असित कुमार हलदार। ठीक, देखिए ये नंद, अवनींद्रनाथ, नंदलाल, क्षितेंद्र और असित, इनको तो आप पूरा पूरा पढ़ डालिएगा, राइट। एंड अब हम आ जाते हैं शैलेंद्रनाथ डे और मुकुल चंद्र डे पे, क्योंकि इनकी भी प्रसिद्धि कम नहीं है, लेकिन उस लेवल का हम नहीं कह सकते कि बहुत बिल्कुल डीप से पढ़ डालिएगा इनको, बिल्कुल नहीं ऐसा करना है आपको। इनको मैं कहूंगी जितना डीप मिल जाए उतना पढ़िएगा, जहां से जो मिल जाए उसको पढ़ लीजिएगा। लेकिन अगर हम बात करते हैं मुकुल चंद्र डे को भी आपको इतना याद रखना है बंगाल शैली में इनका क्या सहयोग था, और इसमें अब जो बीच के दो artist हैं इसमें आपको क्या क्या याद रखना है, इनका बंगाल शैली में सहयोग क्या था, इन्होंने इनकी जो कार्य इनका रहा किसी शिक्षक पद पर, वो इन्होंने कहाँ पर किया, कितने समय पर किया। और सबसे मेन प्रसिद्धि मैं आपको बता देती हूँ, हर artist के लिए मैं बता रही हूँ, ध्यान से सुनेंगे, क्योंकि देखिए जब भी आप किसी भी artist को लिखेंगे तो उसमें एक चीज जरूर आप ध्यान देंगे। एक तो एक चीज पूछी जाती है, या तो प्रथम पूछी जाती है, लास्ट पूछी जाती है, जो सबसे प्रसिद्ध हो वो पूछी जाती है। प्रथम, लास्ट और सबसे प्रसिद्ध, तीन चीजें बहुत पूछी जाती हैं, हर artist के लिए नहीं, मैं कहूंगी हर सारे सब्जेक्ट में पूछी जाती हैं। artist की अगर बात अगर बात करें तो प्रथम इनको पुरस्कार, प्रथम इनकी नियुक्ति कहाँ पर हुई थी, और दूसरी प्रसिद्ध, प्रसिद्धि किस रूप में है, प्रसिद्ध चित्र क्या है, प्रथम चित्र क्या है, लास्ट चित्र क्या है, इनकी इस तरह की जो कुछ डिटेल है वो आप लेंगे। प्रथम नियुक्ति कहाँ पर हुई थी, जहां पर इन्होंने काम किया, जिस कॉलेज में टीचर रहे या जिस कॉलेज में भी अध्यापक रहे, इनको फेलोशिप मिला, क्या मिला, वो किस रीजन से मिला। फेलोशिप का रीजन मत याद रखें क्योंकि फेलोशिप आप जानते हैं क्यों मिलता है, वो आपको काम करने के लिए, घूमने के लिए मिलता है, ताकि आप कला के क्षेत्र में बाहर से जो भी है घूमकर आए और उसमें आप नया काम करें, बाहर की शैलियों को देखें, बाहर की कलाओं को जानें। ठीक, तो इस तरह से जैसे अब आप दूसरी चीज आ जाती है, क्योंकि इनमें से तो आप सारा पढ़ेंगे, अब इनके चित्र कौन-कौन से थे। मुकुल चंद्र डे का तो यही काफी है, इनका बंगाल शैली में योगदान किया था। दूसरी चीज ये प्रधानाचार्य कहाँ पर बने थे, इस तरह से मतलब टीचर की जो नियुक्ति थी वो इनकी कहाँ पर थी, artist की सबसे पहले। दूसरी चीज, एक चीज और है बंगाल शैली में जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि बंगाल शैली का माध्यम, अब माध्यम आपको पता है वॉश है, ठीक, लेकिन वॉश है तो वो वॉश है किसमें, जल रंग में है, ऑयल रंग में है कि टेम्परा में है? तो बंगाल शैली से आपको याद रखना है कि जो वॉश चित्रण किया गया है ऑयल में तो बिल्कुल भी नहीं हो सकता है, ऑयल को हम वॉश नहीं कर सकते हैं, ठीक है। वॉश किया जा सकता है दो में ही, सिर्फ एक जल में और एक टेम्परा में। नंदलाल बोस का भी क्या माध्यम था, टेम्परा था। नंदलाल बोस ने मोस्टली चित्र बनाए हैं अपने टेम्परा में, अवनींद्र नाथ ने जल और टेम्परा दोनों में बनाए हैं, ठीक है। तो देखेंगे एक चीज याद रखनी है, बाई चांस आप भूल जाएं कि टेम्परा वॉश है, जल रंग वॉश है, तो ये याद रखेंगे कि जो आपका बंगाल शैली है वो दो में ही है, जल और वॉश, इससे अलग बिल्कुल भी नहीं है। तो जस वैसे तो वॉश ही आता है, टेम्परा और जल वॉश तो बहुत कम देता है, लेकिन फिर भी ध्यान रखेंगे मोस्टली जल से ज्यादा टेम्परा में यूज हुआ है, जल से ज्यादा बंगाल शैली टेम्परा में यूज हुई है, टेम्परा वॉश में यूज किया गया है, क्योंकि जो इसके आरंभिक चित्र बने हैं, चित्र बने हैं वो जल में बने हैं। उसके बाद जो इन लोगों का माध्यम था, क्योंकि जो artist थे इनका माध्यम ही टेम्परा था, इन्होंने बाद में इसी माध्यम में अपने काम किया है, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए ये तो बंगाल शैली के जो मेन मेन कलाकार थे उनकी बात हमने की थी। अब हम आ जाते हैं कुछ और भी कलाकारों पर, इंक्लूडेड समकालीन और आधुनिक कलाकार। अब देखिए मैं सिर्फ मेन मेन कलाकार को बताने वाली हूँ। जैसे हम बात करें हुसैन की, तो हुसैन तो एक ऐसी ब्रांड है जो एक ऐसी उभरती भारत की ऐसी नंबर वन ब्रांड हम मैं कह सकती हूँ कि आप अगर किसी से भी पूछेंगे जो आर्ट के बारे में कुछ नहीं जानता है वो भी हुसैन का एग्जाम्पल देता है। आप मूवीज देखते हैं उसमें हुसैन का एग्जाम्पल आता है, हुसैन की पेंटिंग्स आती हैं, ठीक। जैसे अगर हम किसी को कहें कि उस किसी को कुछ नहीं आता है आर्ट में और जो जानता भी नहीं है और हम वो अपने आप को artist समझने लगे, तो उसको जो एक टोंटिंग या ताना दिया जाएगा वो हुसैन से कंपेयर करके दिया जाता है, ठीक है। अब दूसरी चीज, जबकि देखिए राजा रवि वर्मा ने भी इक्वल काम किया भारत में, लेकिन उनका ताना नहीं दिया जाता क्योंकि सबकी अपनी अपनी एक प्रसिद्धि है। तो इनके बारे में जितना आपको मिल जाता है सब पढ़ डालिएगा, पढ़िए, रटिए मत। और सबसे अच्छा माध्यम है हुसैन को पढ़ने के लिए, क्योंकि देखिए हुसैन एक ऐसे कलाकार थे, एक तो इनकी साइट से जाइएगा, लाइब्रेरीज बहुत अच्छी होती हैं, उसमें जाकर आप थोड़ी सी बुक्स को खंगालिए, पुरानी बुक्स, आज की बुक्स से अच्छी हैं, पुरानी जो, अ, लाइब्रेरीज की बुक्स होती हैं उनको जाके पढ़िएगा आप। इसके बाद मैं कहूँगी राजा रवि वर्मा, राजा रवि वर्मा भारत के एक ऐसे कलाकार हैं जिनकी कलाकृतियां हर घर में आपको मिलती हैं। आपके घर में भी अभी भी आपके आंखों के सामने शायद लगी हूं, क्योंकि अगर हम पूजा करते हैं तो इनकी ही कलाकृतियों की पूजा करते हैं। आप देखते हैं दिवाली पे कैलेंडर आता है, आपके घर में कैलेंडर लगे होंगे, आपके घर में तस्वीर बनी होंगी भगवान की, वो सब राजा रवि वर्मा की ही then है। तो इनसे भी आप सब कुछ पढ़िएगा, कुछ नहीं छोड़ना है राजा रवि वर्मा से भी। अब हम आते हैं रविंद्रनाथ, इनसे भी आपको कुछ नहीं छोड़ना है, ठीक, क्योंकि रविंद्रनाथ को तो मैं ये कहूँ कि कुछ ऐसे artist हैं कि नहीं चुने जिनके बारे में जितना कहा जाए उतना कम है और इनको कौन नहीं जानता, तो इनके बारे में मुझे कुछ कहने की जरूरत भी नहीं है। गगनेंद्रनाथ, ठीक, गगनेंद्रनाथ के बारे में भी आपको पढ़ना है, छोड़ना नहीं है। तो ये आपके कुछ ऐसे artist हैं जिनको आपको बहुत पढ़ना है। एक और मैं बताऊं, यामिनी राय, यामिनी राय जिनको जैमिनी राय भी कहा जाता है, तो यामिनी राय और जैमिनी राय दोनों एक ही हैं, इनको भी आप पढ़ेंगे। एंड अमृता शेरगिल, इनको भी पूरा पढ़ेंगे। एक मूर्तिकार पे अगर मैं आऊं तो डीपी राय चौधरी, ठीक, राम किंकर बैज, क्योंकि राम किंकर बैज का जो मूर्ति शिल्प है संथाल बहुत प्रसिद्ध है, राम किंकर बैज को बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अब देखिएगा धनराज भगत, थोड़ा सा एक एग्जाम्पल मैं वो देती दे देती हूं आपको जिनको आपको थोड़ा ही पढ़ना है। धनराज भगत की अगर मैं बात करूं तो इनके सिर्फ अगर आप मूर्ति शिल्प ही याद रखेंगे, मूर्ति शिल्प और मूर्ति शिल्पों का माध्यम तो काफी है, बहुत ज्यादा डीप में नहीं जाने की जरूरत है आपको, ठीक है, क्योंकि इनसे यही पूछा जाता है इनके जो मूर्ति शिल्प हैं वो कास्ट में बने हैं, कांच में बने हैं, किस में बने हैं। तो इनके मूर्ति शिल्प इस प्रकार के हैं, वह आधुनिक है, समकालीन है, उनके मूर्ति शिल्पों के बारे में जो डिटेल है वो पढ़ लीजिएगा, बाकी आपको इनसे ज़्यादा डीप जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। जैसे अगर मैं बात करूं हरिहर लाल मेड़, इन पर मैं आपको लाऊंगी पूरा इन कैसे कैसे आपको कितना पढ़ना है। हरिहर लाल मेड़, लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ छोटा सा एग्जाम्पल देने के बाद। देखिए हरिहर लाल मेड़ जो है वो वॉश चित्रकला के बहुत अच्छे ज्ञाता हैं, इसीलिए इनसे प्रश्न भी आया है। हरिहर लाल मेड़ के बारे में सिर्फ और सिर्फ आप इनके, क्योंकि ये प्रसिद्धि याद रखेंगे कि वॉश चित्रकला के बहुत अच्छे ज्ञाता हैं। दूसरी चीज आपको क्या याद रखनी है, जो इनके चित्र हैं वॉश चित्रकला के जो प्रसिद्ध प्रसिद्ध चित्र हैं सिर्फ उनको पढ़िएगा, बाकी कुछ मत पढ़िएगा, कोई जरूरत नहीं है टाइम वेस्ट करने की। अब हम आगे देख लेते हैं आपको क्या पढ़ना है। जैसे एक artist आपने देखे हैं बीरेश्वर सेन, वीरेश्वर सेन, ये एक दृश्य चित्रकार हैं, दृश्य चित्रकारी के लिए जाने जाते हैं। बस इनके बारे में थोड़ा बहुत यही जान लीजिएगा, दृश्य चित्र कौन कौन से थे जिसके लिए जाने जाते हैं। जैसे अगर मैं बात करूं मेघदूत, मेघदूत के लिए हरिहर लाल मेड़ जाने जाते हैं, तो वो बॉश में बनी है इसीलिए जाने जाते हैं। तो इनके बारे में सिर्फ आपको एक पढ़ना है, बॉश के बहुत अच्छे ज्ञाता थे। दूसरे बॉश का इनका ऐसा कौन सा काम था जो जिसके लिए जाने गए, तो मेघदूत के लिए जाने गए। बिल्कुल वैसे ही वीरेश्वर सेन के भी आप ऐसे ही याद रखेंगे, बहुत ज्यादा आपको कुछ नहीं पढ़ना है। अब हम आ जाते हैं दूसरे पर, देखिए artist पर, क्योंकि ज्यादा आपको नहीं पढ़ने की जरूरत है कुछ भी बिना मतलब की। अब देखिएगा, जैसे मैं बात करूं मदन लाल नागर की, तो मदन, मदन लाल नागर ने, मदन लाल नागर, इन्होंने लखनऊ की गलियों को चित्रित किया है, ये इसलिए जाने जाते हैं, ठीक, लखनऊ की गलियों के चित्रण के कारण। तो हर artist की अपनी एक प्रसिद्धि है और उस प्रसिद्धि को अगर आपने जान लिया तो समझ लीजिए आपने सब कुछ याद कर लिया। अब मैं देखती हूँ कुछ आपको बता देते हैं कि कैसे पढ़ना है। आप नाम याद रख लीजिएगा, इनकी प्रसिद्धि याद रख लीजिएगा, जन्म और मृत्यु, इनके जो शिक्षा है और उसके बाद इनके जो पुरस्कार इनको मिले हैं उनको याद रख लीजिएगा। नहीं जरूरत है, मत करिए इतना सब कुछ, टाइम वेस्ट करना है आपको। आपको क्या करना है, हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, हमें वो चीजें पढ़नी है जो हमें पूछी जानी है। क्योंकि देखिए, एक तो आपको वैसे ही प्राविधिक कला दे दी गई है, ठीक, ऊपर से जब आप इसके स्टार्टिंग फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो वैसे ही नहीं सर से निकलेगा कुछ भी, सब उतर जाएगा। तो आपको कुछ ऐसा पढ़ने की ज़रूरत है जहाँ से हमें ये पता चल जाए कि हमें इसके बारे में इतना पढ़ना है, इसके बारे में इतना पढ़ना है, तब थोड़ा सा आसान हो जाता है सिलेबस को भी पढ़ना और आप लोगों के लिए भी पढ़ना। चलिए अब एक और मैं थोड़ा सा artist आपको बता देती हूँ, जैसे सो, ठीक, तो ये जख्मों के चित्रकार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? और ये एक छापा चित्रकार हैं, प्रिंटकार हैं, जख्मों के चित्रकार इनको जाना जाता है। तो इनके भी सिर्फ चित्र देख लेंगे, बाकी कुछ नहीं करना है आपको। देखिए, हाँ एक चीज और मैं बताऊं, जो artist हैं, जैसे कि ये मैंने लिखे हुए हैं, इनके बारे में अगर आप जीवन परिचय पढ़ेंगे ना डीप, जैसे आप हिंदी में पढ़ते थे, याद होगा आपको छोटी क्लासेस में नाइन्थ और टेंथ में शायद हिंदी आपने पढ़ी होगी, तो उसमें हिंदी में एक स्टोरी लगती थी, या जब आप छोटे होंगे तो आपकी दादी नानी माँ आपको स्टोरी सुनाती होंगी, आपको बड़ा मजा आता है। आप किसी से कहिएगा या आप खुद ही खड़े हो जाएं और जे जो भी आपकी जितने भी artist हैं इन सबको आपको क्या करना है, खड़े होके सामने एक ऐसा रोल प्ले करना है, खुद ही बन जाइएगा कि हम ही है और हमने ये काम किया है, तब आपको ज़्यादा अच्छे से याद हो जाएंगे। इनके बारे में पढ़ते जाइएगा, इनके जीवन परिचय के बारे में, और खुद ही कुछ समय के लिए राजा राजा रवि वर्मा बन जाइए, कुछ समय के लिए हुसैन बन जाइएगा। फिर आप सोचिएगा मैंने ये पेंटिंग बनाई, मैंने वो पेंटिंग बनाई, तो बहुत जल्दी से याद हो जाएगा आपको। क्योंकि जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो आपको याद रहेगा कि मैं उस समय राजा रवि वर्मा बना था, मैंने ये रोल प्ले, ये ये, ये वाला रोल प्ले किया था, तो ये पेंटिंग बनाई थी, और जब मैं उस समय वहाँ गया था तो मैंने वहाँ पर नियुक्ति ली थी। तो ये कुछ चीज़ें हैं छोटी छोटी सी, जो आपको छोटे छोटे पॉइंट हैं याद रखने हैं, और इन्हीं से पूरा आपका सिलेबस, जो art बहुत art में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण artist होते हैं, artist के बिना art अधूरी है, तो इन्हीं से आपका पूरा हो जाएगा। और एक चीज़ और मैं बताऊं, देखिए जैसे मैंने आपको लिस्ट बना के दी है, एक ऐसे ही लिस्ट बना लेंगे जिसको हम कहते हैं इंडेक्स। उसमें आप ये लिख, जैसे जो लॉन्ग वाले artist हैं वो एक साइड लिखेंगे, जो शॉर्ट वाले artist हैं एक साइड लिख लीजिएगा कि हमें इनके बारे में इतना पढ़ना है। और जब आप पढ़ेंगे तो पढ़ने का तरीका भी देख लीजिएगा साथ साथ। तो आप ये देखेंगे राजा रवि वर्मा के बारे में हमने पूरा पढ़ लिया, कोई रह तो नहीं गया, इसमें कोई कलाकृति तो नहीं रह गई है, ठीक। फिर आपकी नज़र जाएगी अपने पूजा घर में, अपने कैलेंडर जहाँ लगे हैं, क्या ये राजा रवि वर्मा ने बनाया है, इस तरह से आप थोड़ा सा सोचेंगे। तो जहां पर आपने ये चीज़ें सोचनी शुरू कर दीजिएगा, वहां से समझ लीजिए आपके अंदर एक artist जन्म ले चुका है, एक राजा रवि वर्मा जन्म ले चुका है, एक हुसैन भी जन्म ले चुका है। तब आप एक artist बनने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। नेक्स्ट पर इंतजार करेंगे मेरा, क्योंकि मैं बेस्ट मटेरियल पर बहुत कुछ लाने वाली हूँ। तब तक इसको पढ़ेंगे, पढ़ने के तरीके में जहाँ नहीं समझ में आता है तुरंत मुझे कमेंट करेंगे, ताकि मुझे ये पता चल जाए कि आपकी स्टडी कैसी चल रही है।